जय हिंद मित्रों, मैं रोशन तिवारी अपने यूट्यूब चैनल let's easy to learn पे आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग अभ्यास दो का, कक्षा नौ का अभ्यास दो का, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं का अभ्यास का प्रश्न उत्तर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आप लोग देखिएगा। अभ्यास में पहला प्रश्न है, निम्नलिखित को पृथक करने के लिए आप किन विधियों को अपनाएँगे? मिश्रण जो था उसको पृथक करने की विधि हम आपको बताए थे महत्वपूर्ण तथ्य में ही, तो उसी से रिलेटेड एक प्रश्न है, देखिएगा। पहला प्रश्न है, सोडियम क्लोराइड के को जल के विलयन से पृथक करने में, सोडियम क्लोराइड के जल के विलयन को कैसे आप पृथक कीजिएगा? तो सोडियम क्लोराइड को जल के विलयन से पृथक करने में वाष्पीकरण विधि का हम लोग प्रयोग करेंगे, ठीक है। उसके बाद है दूसरा प्रश्न, अमोनियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण में पृथक करने में, अमोनियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण से पृथक करने में, तो इसको पृथक करने के लिए आप जो है अमोनियम क्लोराइड और सोडियम क्लोराइड को पृथक करने के लिए हम ऊर्ध्वपातन विधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए सी में है, धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल से पृथक करने में, धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल में यदि धातु का छोटा टुकड़ा मिल गया तो उसको किस प्रकार आप अलग कीजिएगा? तो धातु के छोटे टुकड़े को कार के इंजन ऑयल से पृथक करने को हम छानकर इसको अलग करेंगे, ठीक है। उसके बाद है, दही से मक्खन निकालने के लिए आप किस कौन से विधि का उपयोग कीजिएगा? तो अपकेंद्रण का प्रयोग करेंगे। जल से तेल निकालने के लिए पृथक्करण कीप का के द्वारा एक प्रयोग हम उदाहरण इसका जो है महत्वपूर्ण तथ्य जब करवा रहे थे तो उसी समय हम ये दिखाए थे आपको कि तेल और जल के मिश्रण को आप किस प्रकार अलग कीजिएगा। तो देखिए तेल जो होता है वो ज, तेल का घनत्व जो है वो जल के घनत्व से क्या होता है, कम होता है और वह जल के सतह पर तैरते रहता है। तो एक नीचे से एक छेद के द्वारा हम जल को निकाल लेंगे तो तेल क्या हो जाएगा, ऊपर बच जाएगा। वो एक विधि आप लोग पीछे के वीडियो में देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। आगे देखिए, चाय से चाय की पत्ती को पृथक करने में तो छानकर आप कर सकते हैं। बालू से लोहे की पिन को पृथक करने में चुंबक द्वारा, चुंबक को जैसे ही लोहे के बालू के इसमें लेके जाइएगा, उस लोहे के समीप लेके जाइएगा वो आकर्षित हो जाएगा। भूसे से गेहूँ के दाने को पृथक करने में यहाँ पर विलोडन दिया हुआ है, आप इसको जो है आ, इसका एक विधि होता है ओस, ओ, ओसाना ओसाना भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। पानी में तैरते हुए महीन मिट्टी के कण को पानी से अलग करने के लिए तो आप छान कर अलग कर सकते हैं मिट्टी के कण को। उसके बाद पुष्प की पंखुड़ियों से निचोड़ निचोड़ से विभिन्न रंजकों को पृथक करने के लिए इसमें क्रोमेटोग्राफी एक विधि है, इसके द्वारा करेंगे, ठीक है। चलिए आगे दूसरा प्रश्न देखेंगे। दूसरा प्रश्न है, चाय तैयार करने के लिए आप किन किन चरणों का प्रयोग करेंगे? चरण दिया हुआ है, विलयन, विलायक, विलय, घुलना, घुलनशील, अघुलनशील, घुलय तथा अवशेष शब्दों का प्रयोग करें। यानी कि किस इन सब शब्दों का प्रयोग करके आपको बताना है कि चाय तैयार करने में किन किन चरणों का उपयोग करेंगे। सबसे पहले पहले एक बर्तन में लगभग 100 ग्राम विलायक, यानी जल को यहाँ पर विलायक कहा गया है, विलायक लेंगे, इसे उबलने तक गर्म करेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच विलय, चाय पत्ती विलय हो गया, विलय चाय पत्ती डालेंगे। विलय चाय पत्ती का घुलनशील भाग पानी में घुल जाएगा और उबाल कर इसे छान लेंगे। छन्नी पर अघुलनशील अवशेष जो बचेगा, अघुलनशील हो जाएगा, वो अवशेष रह जाएगा। घुले में दूध, उसमें दूध डालेंगे, चीनी मिलाकर तथा विलयन पीने के लिए तैयार चाय बन जाएगा, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे है प्रश्न तीन। प्रश्न तीन में है, प्रज्ञा ने तीन अलग-अलग पदार्थों की घुलनशीलताओं को विभिन्न तापमानों पर जांचा। प्रज्ञा ने तीन अलग-अलग पदार्थों की घुलनशीलताओं को विभिन्न तापमानों पर जांचा तथा नीचे दिए गए आंकड़ों को प्राप्त किया। प्राप्त हुए परिणामों को 100 ग्राम जल में विलय पदार्थ की मात्रा जो संतृप्त विलयन बनाने हेतु पर्याप्त है, निम्नलिखित तालिका में दर्शाया गया है, ठीक है। फिर से एक बार रिपीट करेंगे। घुलनशील पदार्थ को विभिन्न तापमानों पर जांचा और उसके बाद एक आंकड़ा प्राप्त किया। इन इन परिणाम प्राप्त हुए परिणामों को जल 100 ग्राम जल के विलय पदार्थ की मात्रा जो संतृप्त विलयन बनाने हेतु पर्याप्त है, निम्न तालिका में दर्शाया गया है, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ पर तालिका दिया हुआ है। तालिका में है तापमान केल्विन में दिया गया है, विलय पदार्थ है potassium nitrate, sodium chloride, potassium chloride, ammonium chloride. इसका तापमान दिया हुआ है दो सौ तिरासी पे, दो सौ तिरानवे पे, तीन सौ तेरह पे, तीन सौ तैंतीस पे और तीन सौ तिरपन पे, ठीक है। तो देखिए ए नंबर का इसी से रिलेटेड अब प्रश्न है, ठीक है। ए नंबर में प्रश्न है, 50 ग्राम 50 ग्राम जल में 313 के पर पोटेशियम नाइट्रेट के संतृप्त विलयन को प्राप्त करने हेतु कितने ग्राम पोटेशियम नाइट्रेट की आवश्यकता होगी? तो तालिका के अनुसार 313 के पर पोटेशियम नाइट्रेट के संतृप्त विलयन को प्राप्त करने हेतु 100 ग्राम जल में पोटेशियम नाइट्रेट की आवश्यकता बासठ ग्राम होगी। इसीलिए 50 ग्राम जल में पोटेशियम नाइट्रेट की आवश्यकता बासठ बटे सौ गुना पचास कर दीजिएगा, इकतीस ग्राम हो जाएगा, ठीक है। अतः 50 ग्राम जल में 313 के पर पोटेशियम नाइट्रेट के संतृप्त विलयन को प्राप्त करने हेतु 31 ग्राम पोटेशियम नाइट्रेट की आवश्यकता होगी, ठीक है। दूसरा प्रश्न है बी नंबर का, प्रज्ञा पाँच सौ तिरपन केल्विन पर पोटेशियम क्लोराइड का एक संतृप्त विलयन तैयार करती है और विलयन को कमरे के तापमान पर ठंडा करने के लिए छोड़ देती है। जब विलयन ठंडा होगा तो वह क्या अवलोकित करेगी, स्पष्ट करें। यानी कि प्रज्ञा जो है वो तीन सौ तिरपन केल्विन पर पोटेशियम क्लोराइड का एक संतृप्त विलयन तैयार करेगी। विलयन को जो है कमरे के ताप पर ठंडा होने के लिए छोड़ देगी। ठंडा होने पर वह क्या अवलोकित करेगी, इसको बताना है, ठीक है। देखिए दिया हुआ है, ठंडा होने पर यानी कम तापमान पर विलय की घुलनशीलता कम हो जाएगी, जिससे विलय ठोस कणों के रूप में आ जाएगा। इस प्रकार प्रज्ञा को ठंडे विलय में पोटेशियम क्लोराइड के शुद्ध क्रिस्टल दिखाई देंगे, ठीक है। चलिए सी नंबर का देखिए, तीन सौ, दो सौ तिरानवे के पर प्रत्येक लवण की घुलनशीलता का परिकलन करें। इस तापमान पर कौन सा लवण सबसे अधिक घुलनशील होगा? तो फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं, दो सौ तिरानवे केल्विन पर प्रत्येक लवण की घुलनशीलता का परिकलन करें, जांच करें। इस तापमान पर कौन सा लवण सबसे अधिक घुलनशील होगा? दो सौ तिहत्तर केल्विन, दो सौ तिरानवे केल्विन ताप पर, ठीक है। तो देखिए दो सौ तिरानवे केल्विन ताप पर विभिन्न लवणों की घुलनशीलता, देखिए पोटेशियम नाइट्रेट बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस ग्राम, सोडियम का छत्तीस, पोटेशियम क्लोराइड का पैंतीस, अमोनियम का इतना, ठीक है। अतः दो सौ, दो सौ तिरानवे केल्विन पर अमोनियम क्लोराइड सबसे अधिक घुलनशील होगा, ठीक है। उसके बाद डी नंबर का, तापमान में परिवर्तन से लवण की घुलनशीलता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी कि तापमान में परिवर्तन के कारण लवण की घुलनशीलता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इसका आंसर है, ठोस पदार्थों की द्रवों में घुलनशीलता ताप के बढ़ने के साथ बढ़ती है। ठोस पदार्थों में जो है, पदार्थों की द्रवों में घुलनशीलता जैसे जैसे तापमान आप बढ़ाइएगा तो बढ़ेगी, परंतु गैसों की द्रवों में घुलनशीलता सामान्यतः ताप बढ़ने पर घटती है। जैसे ही आप ताप बढ़ा बढ़ाइएगा तो गैसों की द्रवों में घुलनशीलता क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे है, निम्न की उदाहरण सहित व्याख्या करें। संतृप्त विलयन क्या है, शुद्ध पदार्थ क्या है, कोलाइड क्या है, निलंबन क्या है, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं।
पहला है आपका संतृप्त विलयन। देखिएगा, जिस विलयन में उसी ताप पर अब और अधिक विलय नहीं घोला जा सकता है संतृप्त विलयन कहलाता है। जिस विलयन में उसी ताप पर और अधिक विलय नहीं घोला जा सकता संतृप्त विलयन कहलाता है। उदाहरण के लिए दो सौ तिरानवे के पर 100 ग्राम जल से अधिक नमक को नहीं घोला जा सकता, अतः यह नमक और जल का एक संतृप्त विलयन है। यानी कि किसी निश्चित ताप पर उससे अधिक अब कुछ नहीं घोला जाएगा उसमें, तो वो क्या हो जाएगा, संतृप्त विलयन कहलाएगा, काफी गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद संतृप्त के बाद है शुद्ध पदार्थ। पदार्थ जो एक ही प्रकार के अणुओं और परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं। शुद्ध पदार्थों के गलनांक और क्वथनांक निश्चित होते हैं, जैसे सोडियम क्लोराइड, नमक और पानी का, ठीक है। इसको याद रखिएगा, शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ क्या है, ठीक है। उसके बाद है आपका निलंबन, ठीक है। क्लो, क्लो, कोलाइड, सॉरी कोलाइड क्या है, ये है कोलाइड एक प्रकार का विलयन होता है जिसमें विलय के कणों का आकार वास्तविक विलयन से बड़ा तथा निलंबन के कणों से छोटा होता है। जैसे दूध और रक्त को मिलाइएगा तो कोलाइडी विलयन वो हो जाएगा जिसमें कि विलय के कणों का आकार वास्तविक विलयन से बड़ा होगा और निलंबन के कणों से छोटा होगा, ठीक है, कोलाइडी विलयन वो हो जाएगा। उसके बाद है आपका निलंबन, ठीक है, निलंबन। निलंबन में है यह एक विषमांगी मिश्रण होता है जिसमें विलय के कण घुलते नहीं हैं बल्कि माध्यम की सम्मिश्र से निलंबित रहते हैं, यानी पूर्ण रूप से मिलता नहीं है। ये न निलंबित कण को आंखों से देख सकते हैं, जैसे चौक और जल का मिश्रण कीजिएगा तो आप चौक को देख सकते हैं, गंदा पानी को आप देख सकते हैं कि जल गंदा है, पेंट को आप पेंट और जल को मिलाइएगा तो पेंट अलग आपको दिखेगा, तो ये हो गया विषमांगी मिश्रण हो गया, ठीक है। चलिए आगे है पांच नंबर में, निम्नलिखित में से प्रत्येक को समांगी और विषमांगी मिश्रणों में वर्गीकृत करें। जैसे समांगी मिश्रण क्या है और विषमांगी, अभी विषमांगी और समांगी आप देख लिए थे। चलिए देखिए समांगी मिश्रण में आ जाएगा सोडा, जल, वायु, सिरका, छनी हुई चाय, और विषमांगी मिश्रण में लकड़ी, बर्फ और मिट्टी, ठीक है। आगे देखिए छह नंबर का प्रश्न है, आप किस प्रकार पुष्टि करेंगे कि दिया हुआ रंगहीन द्रव शुद्ध जल है? आप किस प्रकार यह प्रूव करेंगे, साबित करेंगे कि दिया हुआ जो द्रव है, शुद्ध जल है, वह शुद्ध रंगहीन द्रव जो है वह शुद्ध जल है। शुद्ध जल गंधहीन तथा स्वादहीन होता है तथा शुद्ध जल के हिमांक और क्वथनांक निश्चित होते हैं। यदि दिए हुए द्रव का हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस और क्वथनांक सौ डिग्री सेल्सियस हो तो यह शुद्ध जल है। यानी कि शुद्ध जल की पुष्टि आप किस प्रकार कीजिएगा वह दिया गया है। अब देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएँ शुद्ध पदार्थ हैं? बर्फ, दूध, लोहा। ठीक है, तो इसमें देखिए आगे है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, कैल्शियम ऑक्साइड, पारा, ईंट, लकड़ी, वायु। ठीक है, तो इसमें शुद्ध पदार्थ हो जाएगा लोहा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, क्लोराइड, कैल्शियम ऑक्साइड और पारा। ठीक है, ये सब क्या है, शुद्ध है, याद रखिएगा इसको। उसके बाद पेज नंबर प्रश्न आठ है, निम्नलिखित मिश्रणों में से विलयन की पहचान करें। विलयन कौन सा है? मिट्टी, समुद्री जल, वायु, कोयला, सोडा। इसमें मिश्रण है समुद्री जल, वायु और सोडा। ठीक है, आगे है प्रश्न नौ। प्रश्न नौ में है, निम्नलिखित में से कौन सा टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करेगा? नमक का घोल, दूध, कॉपर सल्फेट का विलयन, स्टार्च। कोलाइडी विलयन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है, अतः बी और डी जो है, इसमें बी और दूध और स्टार्च का विलयन जो है ये क्या करेगा, टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करेगा। ठीक है, उसके बाद देखिए निम्नलिखित को तत्व, यौगिक और मिश्रण में वर्गीकृत करना है। इसमें कौन सा तत्व है, कौन सा यौगिक है, कौन सा क्या है, मिश्रण है। जैसे दिया हुआ है सोडियम, मिट्टी, चीनी का घोल, चांदी, कैल्शियम कार्बोनेट और टीन। ठीक है, तो देखिए तत्व में आपका हो जाएगा, और भी है यहाँ पर सिलिकॉन है, कोयला है, वायु है, साबुन है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, रक्त है। तो तत्व में हो जाएगा सोडियम, टीन और सिलिकॉन। यौगिक हो जाएगा calcium carbonate, methane, carbon dioxide और मिश्रण हो जाएगा मिट्टी, चीनी का घोल, कोयला, वायु, साबुन और रक्त। ठीक है, आगे ग्यारह नंबर का प्रश्न देखिएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा, कौन से परिवर्तन रासायनिक हैं? पौधे की वृद्धि, लोहे में जंग लगना, लोहे के चूर्ण तथा बालू का मिलना, खाना पकाना, भोजन का पचना, जल से बर्फ बनना, मोमबत्ती का जलना। ये इस पर हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। ठीक है, तो देखिए रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा पौधे की वृद्धि, लोहे में जंग लगना, खाना पकाना, भोजन का पचना, मोमबत्ती का जलना। तो ये सब आपका जो है इसके अंतर्गत आ जाएगा, रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, तो आपका यह अभ्यास दो का जो प्रश्न उत्तर है यहीं समाप्त होता है। फिर जो है हम लोग, हम एक नया अभ्यास तीन का जो है महत्वपूर्ण तथ्य का वीडियो पहले बना के दे देंगे, आप लोग नोट कर लीजिएगा, उसको अधिक से अधिक याद करने का कोशिश कीजिएगा और उसके बाद फिर अभ्यास तीन में चलेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।